बॉल्मारिंग एब्रेवन मैंसेर पाकिप सित्धी की टोई एम गोंगे टीच यू देच यू लेट्ट फॉर यूरीजी सरकेट्स औंड मेजर्मेंट्स फॉर इस लेक्ट्टर में अम लोग पढ़ेंगे पैलल कॉम्बिनेशन ओप रेजिस्टर्स आपनल और के वी एल और के लिएल का प्रूप परिमांगे अलोग इग्जाम देखे लिए लॉग विए चलि स्टार्ट रखते हैं पारलेल कंबिनेशन ओफ रिजिस्टर्स सीरीज कॉम्बिनेशन ने बटा दिया था अब पारलेल कंबिनेशन का मतलब जहां पे भी करेंट का डिवीजन हो जाए जहां पे जंक्शन आजाए करेंट क्या हो दिवाइड हो जाए यह हमारा आप देखिए होगा क्या निगेटिव से पॉस्टिव में करेंट आएगा बाल लेते हैं आई करेंट आया यहां तक आगेगा है अब यहां पर जंशना है मैंने क्या सायसित कों वहर देन मन करेंट का और प्र नॉस्ता है हेट यह हम प्रिशु पार्ट में यह करनेंव मिद मश्याएगा यहां प्रम बह सिस jo aman यहां यहां से चर्बकरता हुआ यहां नाजाएगा और आई टू यहां से ट्रेवल करता हूं यहां कर जाएगा तो अगर हम लोग देखें कि यहां ही तो तूट रहा है इसको तो अगर देखा जाए तो हमारे पास क्या है कि आई ही तो तीन पार्ट में टूटा है आई बहुत बेसिक सा कॉन सक्ट है अब देखिए हम इसको करना कहने चाहरे है मतलब कि इन तीनों की जगह पर एक रेश्टर्स हो मतलब ऐसा कुछ है तो यह करने के लिए हमने यहां पर देखा कि आई करें कमरा तीन पार्ट में टूट रहा है यह हमारा केसी आज है तो मतलब जैसे एक ग्जामपल ले लें कि यहां से तो यहां पर कमबाईन हो कि कितना जाएगा हुए कि इसको निकालने कर तरीका आप यह समझे कितने कारेंट आयों कितने बूलति जाए है नाइन बाहर गए चलू आपका इंकमिंग वाले को ऐसे करूं कि समेशन ऑफ आई इंकमिंग इरुपर इंधू करेंट आगा वह तो ही जाएगा आने वाले कितने करमाल एक सपुंद्ध याने वाला कौन फ्री प्लस एक सिंगतु आजाने वाले कौन कौन से हैं और जंग्चन से बाहर के तरफ जा रहा है जंग्चन तो जाने वाले किसे हैं इस प्रॉट रख दो यह तो जोड़ के एक तरफ दो जितना तरह दो जोड़ के एक तरफ दो और दोनों अग्या पर दोनों लगाते हैं आप अब हम लोग देखिया स्टार्ट करते हैं तो आई जिबर दूकर तो कि इतना होता है वीवाई आगार रहाट अग्या होगा अब वोलटे इसके अपराज भी होगा और यहाँ पर दिवहां और इसके अपराहज ही चुछ पी पारल अब जारा करें डिवीजन हुजा है तो आज़ेश बाइवर कितना होगा आज़ेश बाइवाइव राई टो कितना होगा दीवाइव और अगर कई सारे तो तो तेजरा से काटिनुघ करते हम लूग आगे सुल्ड करेंगे इसको यहां से बी कॉमन लेंगे कितना आएगा बन हार ONE प्लस वनप पॉन प्लस ब सम्कों, श्ट्रीं उसके, यह हमारा विच्विघ्वेलेंट में कितना जोष ONE पॉन आरवन प्लस ब समयरे था घृ को यह हमारा एक्विवेलेंट रिस्टेस पॉर पारलल कॉंबरेशन ठीक है इस चीज को आप लोग दरेंगे अब हम केच्छ आफ करेंट लॉप एक कुछ क्वेस्टन करेंगे तो अब जैसे माल ने जो पाइला कुछन हमारे पास है यह कुछन है हमारे पास यह हमारा सेंटर के किया है जंक्शन वाइए अगर पॉस्टन है आपका फॉइन आप लोगों को पताया है आने वाले साथे करेंट कर सामेशन आई इंपूट इस इतना करेंट आया होगा उत्रहीं कर वियांसे जाएगा अभी तो आने वाले कौन-कौन से करेंट है इंवर्ट के तरफ 3 plus 5 plus X 3 plus 6 जाने वाले बांट से 16 plus 4 कि 16 plus real कि इतना होगे है कि यहां से समझ में यहां में कितना करेंट लाओ ठीक है आप लोग को यह चीज अच्छे से समझ में लेते हैं कि यह है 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 आए है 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 वाइक है त्रिकी पॉस्च्चन है वाइक वेलोड़ी काल लिए है कि हम लोग क्या करेंगे वैं समय मुख आई इंपूड इसको इसमेशन आइए आप देखिए इल्पुट वाले कितने हैं शेक्स सब्सक्रिया आए थिक जाने वाले कौन कांपन से हैं अदिवर्टू थी प्लस इक्स प्लस वाइग कि तरी प्लस इक्स प्लस इधा नाइन इस प्लस इस चीज़ को इसको इधर लिखो चाहे बीजिवर्ट वेलिखो तो वाइज इपना आजाएगा वह इत्री माइनस नाइए वाइज इपना इंडिकेट कर रहा है कि यह करेंट आप जाने रहा है जंक्शन से जंक्शन की तरफ आ रहा है तो माइनस साइन इंडिकेट्स दाग दी डारेक्शन इस इस ऑपोजिट यह यहां पर कभी कॉश्चन आता है कि कि यहां से आपनों को दिख भी रहा होगा वाइज तीन एंपिर आ रहा है और तीन एंपिर जा रहा है तो जाहिए बाद नहीं को उल्टा दिया होगा तो यह अब गलत नहीं यह आप इन निगेटिव साइन से इस तरह लिख देंगे डिकेट्स इस अबोजिट मतलब की निगेटिव साइन इंडिकेट कर रहा है कि वाटेवर दाट आए डिक्शन दाइज गिवेल इस अपोजिट तुगा एक्ट्वल एक्ट्वल से जश्ट उल्टा अब हमने सीरीज के लिए क्या पढ़ा था है अब हमने सीरीज के लिए क्या पढ़ा था हूं अब हमने सीरीज के लिए क्या था हूं अब हमने सीरीज के लिए क्या था करेंट इस सेम इस सेम अट आल रिश्टर और वोल्टेज क्या था हूं इस दिफरेंट एक चीज यहीं समसकते हो एक पॉइंट है नू करेंट डिवीजन यह बताया था मैंने एक्जामपल फिर दूसरा आता है हमारा पारलल इसमें क्या था वन अपॉण आज इक्यूवलेंट इस इक्वाल टू वन अपॉण आर वन प्लस वन अपॉण आर थी प्लस और इसमें हमने क्या पॉइंट कराए आते है की वोल्टेज शेम वोल्टेज शेम अ करोऊ वोल्टेज शेम अक्रोऊ अल रस दिस्टर्स è current is different current is different and current is different at all the registers current is divided obviously current is divided by current divide by सब्सक्राइब तो इस चीज को आप लोग कुछ अब हम लोग कुछ फॉर्मूलों का कुछ रिविजन करेंगे जैसे कि हम लोग ने पढ़ा था करेंड का पहला फॉर्मूला सब्सक्राइब लोग बोलते हैं एक अपॉंटी एंपियर है कि फिर हम लोग ने पॉल्टेज के बादे में पढ़ा था वर्क दन अपॉंट चार्ज फिर फिर उसके बाद हम लोग ने पढ़ा था ओम्स लोग हमने पढ़ा था V by I is equal to R is equal to constant is equal to ML upon NE square tau A फिर हमने पढ़ा था current density current density J denoted by J is equal to I upon A और फिर हम लोग ने पढ़ा था I is equal to NEABD और हम लोग ने क्यों पढ़ा था NEABD into T फिर हम लोग ने पढ़ा था आपका R is equals to rho L upon A फिर हम लोग ने पढ़ा था J is equals to NEVD और हम लोग ने पढ़ा था VD is equals to VD क्या है दिप्ट वलास्टी VD is equal to A tau और और T is equal to R not one plus alpha T और एक लास्ट फॉर्मुला था V by I is equal to R जो कि हमें क्या मिलना था V is equal to I R इतने फॉर्मुले हम लोगों ने इस पूरे electricity के chapter में DC circuit analysis में हम लोगों ने पढ़े हैं तो मैं चाहूँगा कि एक बार आप लोग इन सब चीज़ों को लोगाले